हर हर महादेव, जय श्री Kedarnath. दोस्तों, जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, Gaurikund से लाइव, Gaurikund से Kedarnath की यात्रा चालू कर दी गई है और काफ़ी सारे यात्री जो सोनप्रयाग से Gaurikund की तरफ आए थे उन सभी को भेजा जा रहा है Kedarnath की तरफ। आप सभी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भीड़ है, माने तो सात से आठ हज़ार यात्री हैं जो कि Gaurikund से आज Kedarnath की तरफ जा रहे हैं। बाकी जो भी यात्री सोनप्रयाग में वेट कर रहे थे Kedarnath यात्रा चालू होने का, उन सभी को बता दूं Kedarnath की यात्रा चालू कर दी गई है और आप भी Kedarnath की यात्रा कर सकते हैं। जो रास्ता टूटा हुआ था Kedarnath का जंगल चट्टी के पास, वो भी एक तरीके से बना दिया गया है थोड़ा, और वहाँ से सभी यात्री को निकाला जा रहा है। जैसे कि आप सभी देख रहे हैं, ये जंगल चट्टी के पास जो रास्ता कल टूट गया था, यहाँ से एक एक करके सभी यात्री को निकाला जा रहा है और Kedarnath की तरफ पहुँचाया जा रहा है। बाकी आप सभी देख सकते हैं रास्ता काफ़ी छोटा हो गया है। सुरक्षाकर्मी आराम आराम से एक एक यात्री को निकाल रहे हैं, जिससे कि उन्हें कोई तकलीफ़ ना हो और आसानी से Kedarnath की यात्रा पर जा पाएँ। बाकी मैं आप सभी को बता दूं, घोड़ा खच्चर पालकी से अभी आप यहां से यात्रा नहीं कर पाएंगे। अगर आप प्लानिंग कर रहे थे कि घोड़े खच्चर से आप Kedarnath की यात्रा पर जाने की सोच रहे थे, तो आपको अभी पैदल तरीके से ही यात्रा करनी होगी जंगल चट्टी तक। फिर जंगल चट्टी के बाद आगे आप घोड़ा ले सकते हैं, या फिर नीचे Gaurikund से जंगल चट्टी तक घोड़ा ले सकते हैं और फिर उसके बाद आगे जहाँ से कट है वहाँ से आगे घोड़ा ले सकते हैं। फिर आप Kedarnath की यात्रा पर जा सकते हैं। बाकी आप सब देख रहे हो, एक एक करके सभी यात्री को सुरक्षित तरीके से यहाँ पर सुरक्षाकर्मी द्वारा निकाला जा रहा है और Kedarnath पहुँचाया जा रहा है। कल जो Kedarnath यात्रा रुक गई थी वो सुचारू हो चुकी है। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो Kedarnath यात्रा पर आने के लिए तो आप आ सकते हो और आप आसानी से बाबा Kedarnath के दर्शन कर सकते हो। बाकी आप शाम तक सभी यात्री Kedarnath पहुंच जाएंगे और Kedarnath में स्टे करेंगे। बाकी मैं आप सभी से यही कहूँगा, अगर आप प्लानिंग कर रहे हो सही तरीके से बाबा Kedarnath की यात्रा पर आने के लिए तो कुछ दिन बाद यात्रा करें। हर हर महादेव।